बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकूं वेल्किम्बेक निजाम अफ्रीदी व्लोग कैसे हैं आप सब तो आज आप लोगों के साथ बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो शेर करेंगे व्लोग बनाएंगे वेडियो करेंट तक जरूर देखना अगर चैनल पर ने हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो बेल की गंटी को जरूर दबाना मेरे साथ हारिस भाई भी है और चलो बात में आप लोग देखोगे कहां जा रहे हैं तब निल तो आप लोगों ने दीखी होगी कि ऐसार्फ अर यह जो जग्याँ यह मचिद घूटी से इस तरफ सी गंटियाली के रिए उड्यम के लिए रास्ता ने कल रहा है यहिंप को गंट्याली की तरह जा रहा है और पीजी इए करेस्ता थे ज़ो पश्तों गंट्याली की तरफ सी जाती है और वह सामने पाम्प है क्ट्वाल डीजल वाले और यह जो लेफ्स राइट साइड पर जो रास्त है यह स्याप की तरफ जाता है यह मर्टीट भी आ है यहांपर तो चला आगे हैं आगे लिए हैं यह डाइब के साथ जो है और बॉलगराउंड भी गंदियाली वाल इनको बंदियाली पयान वोड़े इसको इस जगए को चाहिए यह उनकी ग्राउंड है पाशला खुब्सूरा ग्राउंड है नम्यान होती रहती यार वक फॉटबॉलिक अब यह चेके जो यह उपर डेम है बड़ा वाला है वह आपको पाक में देखाई हुआ है आपके डेम के पीछिए जो निच्री साइड वह देखाते है अप लूग मुझा यह डेम के जो नीच्छी साइड झाड आपको पानी निकल रहा है अभी तो बहुत अप्लो है इस चोटी से खेंकी बनाई हुए है यह जो नाली जा रही है नेर जा रही है यह गाउं के लिए केतों के लिए जा रही है तो अची बात है अभी इंशला आप लोगे साथ ओपर डेंकी भी कुछ तुरत हो ना यह शेयर करेंगा पहाड़ों पे चड़ना भी हर किसी की बस की बात नहीं अभी तोड़ा सा और रह गया है यह जगे आप देख रहे हैं माशाला यह काफी खुबसूरत है यह जगे इनीची पनी बी जमा हुआ है यह इसलिया बी डेम में पनी बात ज्यादा कम है बारे शुक हो जाती है बात ज्यादा खाली है पहले की बन इस बत जब डेम बर जाते हैं तो यहां से पन निकल आते हैं डेम से और पर यह जगे ज़ायर पानी के लिए अपना रास्ता बनाया हुआ है यहां से पर निकलता है कुछ ज्याद ही पानी होता है आप पर इस जगे से इंटर होता है डेम के लिए आगे जो फटरनाग से छोड़ाई है अभी आप लोग देवों के लिए मोटर साइकल काफी तकलीफ वासी उपर चड़ता है और कार होते हैं सुजुकी होती है वह तो बिल्कुल चड़ी नहीं सकते हैं कि यह जगे देख रहे हैं एक काफी बड़े चड़ाई है और हमारे जो इंतेजाम यह उनकी बिल्कुल परवाई नहीं कि यह जगे बना लिए आप देख रहे हैं बाइक उपर आ रही हैं कितने तकलीफ हैं मेरी सास पी बॉल रही है आप लोग कहोगे कि यह तो काफी तो है है यह लाद तो पर अ तो वेल्कम टुभी गंडियाली डेम डेम के नाजार अभी काफी खुब्सूरा था माशालला हाव अभी काफी थेज चल रही है यह अधर पाड़ तक यह डेम पानी से बरी रहती है अगटा भी पानी तोड़ा सा कम यह जग है अगर आप लोग को दिखाई आप लोग की छोजिटात की रही है नी तक पानी होता है या रही हो टाइब्व डॉने शयुटा रहाभ पांप निया है अग二शक है करास्ते वहां लेगे जाओगा, आपलाओगा वहां इभी कुछ उपसुरत मुशादे काई यहां से गाउनों की नजारा भी काफी उपसुरते, माशालादा इस गर्दियान की जुछ गाउने माशालादा शास्मान की माशालाद आपके साथ यहां की 360 व्यू को देखाते हैं आम लोगों का अगर यह व्यू 360 की एंगल आपके अच्छी लगे तो लाइक और कॉमेंट्स में माशालादा जरूर लिख दीजियागा चलो देखाते हैं क्वचचे के अच्छी के गाउने प्रक्षा के अच्छी लगें अच्छी ने टो देखाते हैं अच्छी लग्यू5ग प्रू़ 6 कर दोड़िया। यह जजीरा आप देख रहे हैं यह भी काफी खुबसूरत है पानी के अंदर ज़ो डैम के अंदर जजीरा यह पानी जब ज्यादा हो जाता है तो पीछी जो आप पाड़ देख रहे हो वह तक पानी चला जाते और पिछली साइट से जो बाबरी बंड़ा की मैदान और पुरा नजारा देखाई देता है इस जगी की डैम की वह बें शलाब लोगो को देखाएंगे अगर मौका मिला और यह जो जगे यहां पर किताब बनाई है इस पर आयतुर कुर्सी रिकी ती तो खेर है ही नहीं बारेशों की बज़ए से बेट गई है यहां पर जो लिकी थी के लंब से इंशाला अगर मौका मिला तो किसी पेंटर को लेकर आएंगे और यहां पर पिर से ओगी है तो पुर्सी लेकिंगे इंशाला यहां से डैम की नाजारा भी काफी खुशूरत है माशाला यह डैम जो है यह को हाट मैं एक जो बड़ा सा दैम है तंडा डैम है और यह चोटा है गंडियाली डैम एक वाट से कुछ 12-13 कीलोमेटर के फासले पर है और हमारे गाउं की से कुछ 10 किलोमेटर की तीन चार किलोमेटर के फासले पर है यह देख रहे हैं यहां से तोड़ा थोड़ा सा यह जग देख रहे हैं इस पर पिर से इसको ताजा करेंगे अगर इंशालला मौका मिले तो यह जग आप लोग ने पहली क्लिप में दीकी होगी यहां से पानी आता है जब डेंफ फुल हो जाते हैं पर यहां पर रुख जाती है और जब यहां से फिर पानी ज्यादा हो जाता है तो नीची जाती है और गाओं में जो बड़ी बड़ी क्या कहते हैं यहां से काफी खुबसूरत नजारा देख दिकाई देता है और आज तो हाव भी माशाला खुबसूरत चल रही यह डेम आप लोग देखाना था आज अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करो कॉमेंट्स कर रहा और अपनी दोस्तों के साथ शेर कर सलाम अलेकूं अल्ला हाफीज